श्रीमद्भागवतकथा तृतीय स्कंध अध्याय 5 अथ पंचमो अध्यायः। विदुर जी का प्रश्न और मैत्रेय जी का सृष्टि क्रम वर्णन। श्री शुकुवाच। द्वारिदुनद्या ऋषभः कुरुणाम मैत्रेयमासीनमगाधबोधं छत्तोपसृत्या अच्युत भावशुद्धः पप्रच्छ सौशील्यगुणाभितृप्तः। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परम ज्ञानी मैत्रेय मुनि हरिद्वार क्षेत्र में विराजमान थे। भगवत भक्त से शुद्ध हुए हृदय वाले विदुर जी उनके पास जा पहुँचे और उनके साधु स्वभाव से आप्यायित होकर उन्होंने पूछा। विदुरुवाच। सुखाय कर्माणि करोति लोको न तैः सुखं वान्यदुपारमं वा विन्देत। भूयस्तत एव दुःखं यदत्र युक्तं भगवान् वदेन्नः। विदुर जी ने कहा, भगवान, संसार में सब लोग सुख के लिए कर्म करते हैं, परंतु उनसे न तो उन्हें सुख ही मिलता है और न उनका दुख ही दूर होता है, बल्कि उससे उससे भी उनके दुख की वृद्धि ही होती है। अतः इस विषय में क्या करना उचित है, यह आप मुझे कृपा करके बतलाइए। जनस्य कृष्णाद्विमुखस्य दैवादधर्मशीलस्य सुदुःखितस्य अनुग्रह अनुग्रहायेह चरन्ति नूनं भूतानि भव्यानि जनार्दनस्य। जो लोग दुर्भाग्यवश भगवान श्री कृष्ण से विमुख, अधर्मपरायण और अत्यंत दुखी हैं, उन पर कृपा करने के लिए ही आप जैसे भाग्यशाली भगवत भक्त संसार में विचरा करते हैं। तत्साधुवर्यादिश वर्तं शं नः संराधितो भगवान् येन पुंसां हृदि स्थितो यच्छति भक्तिपूते ज्ञानं सत्त्वत ज्ञानं सतत्वाधिगं पुराणम। साधु शिरोमणि, आप मुझे उस शांतिप्रद साधन का उपदेश दीजिए जिसके अनुसार आराधना करने से भगवान अपने भक्तों के भक्तिपूत हृदय में आकर विराजमान हो जाते हैं और अपने स्वरूप का अनुरोध अनुरोध और अपने स्वरूप का अपरोक्ष अनुभव कराने वाला सनातन ज्ञान प्रदान करते हैं। करोति कर्माणि कृतावतारो यान्यात्मतन्त्रो भगवांस्त्रयधीशः यथा ससर्जाग्र इदं निरीहः संस्थाप्य वृत्तिं जगतो विधत्ते विधत्ते। यथा पुनः स्वे ख इदं निवेश्य शेते गुहायां स निवृत्तवृत्तिः योगेश्वराधीश्वर एक एतदनुप्रविष्टो बहुधा यथा आसीत्। त्रिलोकी की त्रिलोकी के नियंता और परम स्वतंत्र श्री हरि अवतार लेकर जो जो लीलाएँ करते हैं, जिस प्रकार अकर्ता होकर भी उन्होंने कल्प के आरंभ में इस सृष्टि की रचना की, जिस प्रकार इसे स्थापित कर वे जगत के जीवों की जीविका का विधान करते हैं, फिर जिस प्रकार इसे अपने हृदय कलश में, जिस प्रकार से इसे अपने हृदय आकाश में लीन कर वृत्ति शून्य हो योग माया का आश्रय लेकर शयन करते हैं, और जिस प्रकार वे योगेश्वर योगेश्वरेश्वर प्रभु एक होने पर भी इस ब्रह्मांड में अंतर्यामी रूप से अनुप्रविष्ट होकर अनेकों रूपों में प्रकट होते हैं, वह सब रहस्य आप हमें समझाइए। क्रीडन् विधत्ते द्विजगोसुराणां क्षेमाय कर्माण्यवतारभेदैः मनो न तृप्यत्यपि शृण्वतां नः शुश्लोकमौलेश्चरितामृतानि। ब्राह्मण, गौ और देवताओं के कल्याण के लिए जो अनेकों अवतार धारण करके लीला से ही नाना प्रकार के दिव्य कर्म करते हैं, वे भी हमें सुनाइए। यशस्वियों के मुकुटमणि श्री हरि के लीला अमृत का पान करते करते हमारा मन तृप्त नहीं होता। यैस्तत्त्वभेदैरधिलोकनाथो लोकान् लोकान् सह लोकपालान् अचीक्लिपदत्र हि सर्वसत्त्वनिकायभेदो अधिकृतः प्रतीतः। हमें यह भी सुनाइए कि उस समस्त लोकपतियों के स्वामी श्री हरि ने इन लोकों, लोकपालों और लोकालोक पर्वत से बाहर के भागों को, जिनमें ये सब प्रकार के प्राणियों के अधिकारानुसार भिन्न भिन्न भेद प्रतीत हो रहे हैं, किन तत्वों से रचा है। येन प्रजानामुत आत्मकर्मरूपाभिधानां च भिदां व्यधत्त नारायणो विश्वसृडात्मयोनिर्योनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
परावरेषां भगवन् व्रतानि श्रुतानि मे व्यासमुखादभीक्षणम् अतृप्तनुं क्षुल्लसुखावहानां तेषामृते कृष्णकथामृतौघात्। द्विजवर, उन विश्वकर्ता स्वयंभू श्री नारायण ने अपनी प्रजा के स्वभाव, कर्म, रूप और नामों के भेद की किस प्रकार रचना की है। भगवान, मैंने श्री व्यास जी के मुख से ऊंच नीच वर्णों के धर्म तो कर्म बार भगवान, मैंने श्री व्यास जी के मुख से ऊंच नीच वर्णों के धर्म तो कई बार सुने हैं, किंतु अब श्री कृष्ण कथा अमृत के प्रवाह को छोड़कर अन्य स्वल्प सुखदायक धर्मों से मेरा चित्त ऊब गया है। कस्तृप्त कस्तृप्यनुयात् तीर्थ पदो अभिधानात् सत्रेषु वः सुरभीड्यमानात् यः कर्णनाडीं पुरुषस् पुरुषस्य यातो भवप्रदां गेहरितं छिन्नत्ति छिनत्ति। उन तीर्थपाद श्री हरि के गुणानुवाद से तृप्त हो हो भी कौन सकता है। उनका तो नारद आदि महात्मा गण भी आप जैसे साधुओं के समाज में कीर्तन करते हैं तथा जब ये मनुष्यों के कर्णरंध्रों में प्रवेश करते हैं, तब उनकी संसार चक्र में डालने वाली घर गृहस्थी की आसक्ति को काट डालते हैं। मुनिर् मुनिर्विवक्षु मुनिर्विवक्षुर्भगवद्गुणानां सखापि ते भारतमाह कृष्णः यस्मिन्नृणां ग्राम्यसुखानुवादैर्मतिर्गृहीता नु हरे कथायाम। भगवान, आपके सखा मुनिवर कृष्ण द्वैपायन ने ने भी भगवान के गुणों का वर्णन करने की इच्छा से ही महाभारत रचा है। उसमें भी विषय सुखों का उल्लेख करते हुए मनुष्यों की बुद्धि को भगवान की कथाओं की ओर लगाने का ही प्रयत्न किया गया है। सा श्रद्धानस्य विवर्धमाना विरक्तिमन्यत्र करोति पुंसः हरेः पदानुस्मृति स्मृति निर्वृत्तस्य समस्तदुःखात्ययमाशु धत्ते।
यह भगवत कथा की रुचि श्रद्धालु पुरुष के हृदय में जब बढ़ने लगती है, तब अन्य विषयों से उसे विरक्त कर देती है। वह भगवत चरणों के निरंतर चिंतन से आनंद मग्न हो जाता है और उस पुरुष के सभी दुखों का तत्काल अंत हो जाता है। तांचो अच्यशोच्यान विदो अनुशोचे हरेः कथायां विनु विमुखानघेन क्षिणोति देवो अनिमिषस्तु येषामायुर्वृथा वादगति गतिस्मृतीनाम्। मुझे तो उन शोचनीयों के भी शोचनीय अज्ञानी पुरुषों के लिए निरंतर खेद रहता है, जो अपने पिछले पापों के कारण श्री हरि की कथाओं से विमुख रहते हैं। हाय, काल भगवान उनके अमूल्य जीवन को काट रहे हैं और वे वाणी, देह और मन से व्यर्थ वाद विवाद, व्यर्थ चेष्टा चेष्टा और व्यर्थ चिंतन में लगे रहते हैं। तदस्य कौसारौ शर्मदातुर्हरेः कथामेव कथासु सारम् उद्धृत्य पुष्पेभ्य इवार्तबन्धो शिवाय नः कीर्तय तीर्थकीर्तेः। मैत्रेय जी, आप दीनों पर कृपा करने वाले हैं, अतः भंवरा जैसे फूलों में से रस निकाल लेता है, उसी प्रकार इन लौकिक कथाओं में से इनकी सारभूता परम कल्याणकारी पवित्र कीर्ति श्री हरि की कथाएँ छांट कर हमारे कल्याण के लिए सुनाइए। स विश्वजन्म स्थिति संयमार्थे कृतावतारः प्रगृहीति प्रगृहीत शक्तिः चकार कर्माण्य अतिपुरुषाणि यानीश्वरः कीर्तय तानि मह्यम्। उन सर्वेश्वर ने संसार की उत्पत्ति, स्थिति और संहार करने के लिए अपनी माया शक्ति को स्वीकार कर रामकृष्ण आदि अवतारों के द्वारा जो अनेकों अलौकिक लीलाएँ की हैं, वे सब मुझे सुनाइए। श्री शुकुवाच स एवं भगवान पृष्टः छत्रा कौसार बिर्मुनिः पुंसां निःश्रेयसार्थेन तमाह बहु मानयन्। श्री सुखदेव जी कहते हैं, जब विदुर जी ने जीवों के कल्याण के लिए इस प्रकार प्रश्न किया, तब तो मुनिश्रेष्ठ भगवान मैत्रेय जी ने उनकी बहुत बड़ाई करते हुए यूँ कहा। मैत्रेय उवाच साधु पृष्ठं त्वया साधो लोकान् साध्व अनुगृह्णता कीर्तिं वितन्वता लोके आत्मनो अधोक्षजात्मनः।
श्री मैत्रेय जी बोले, साधु स्वभाव विदुर जी, आपने सब जीवों पर अत्यंत अनुग्रह करके यह बड़ी अच्छी बात पूछी है। आप चित्त, आपका चित्त तो सर्वदा श्री भगवान में ही लगा रहता है, तथापि इससे संसार में भी आपका बहुत सुयस फैलेगा। नैतच्चित्रं त्वयि छत्तर्बादरायण वीर्यजे गृहीतो अनन्यभावेन यत्त्वया हरिरीश्वरः। आप श्री व्यास जी के औरस पुत्र हैं, इसलिए आपके लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है कि आप अनन्य भाव से सर्वेश्वर श्री हरि के ही आश्रित हो गए हैं। मांडव्य शापाब्ध भगवान प्रजा संयमनो यमः भ्रातुः क्षेत्रे भुजिष्या भुजिष्यायां जातः सत्यवती सुतात्। आप प्रजा को दंड देने वाले भगवान यम ही हैं। मांडव्य ऋषि का शाप होने के कारण ही आपने श्री व्यास जी के वीर से उनके भाई विचित्रवीर्य की भोज भोग पत्नी दासी के गर्भ से जन्म लिया है। भवान भगवतो नित्यं सम्मतः सानुगस्य सानुगस्य च यस्य ज्ञानोपदेशाय माय अधिस अधिस भगवान ब्रजन। आप सर्वदा ही श्री भगवान और उनके भक्तों को अत्यंत प्रिय हैं, इसीलिए भगवान निज धाम पधारते समय मुझे आपको ज्ञानोपदेश करने की आज्ञा दे गए हैं। अथ ते भगवल्लीला योगमायो मायोपबृंहिताः विश्व अस्तित्वान्तार्था वर्णयाम्यनु पूर्वशः। इसलिए अब मैं जगत की उत्पत्ति, स्थिति और लय के लिए योग माया के द्वारा विस्तारित हुई भगवान की विभिन्न लीलाओं का क्रमशः वर्णन करता हूँ। भगवानेक आसीत्मग्र आत्मा आत्मनां विभुः आत्मेच्छा अनुगता वात्मा नानामत्यु मत्युपलक्षणः। सृष्टि रचना के पूर्व समस्त आत्माओं के आत्मा एक पूर्ण परमात्मा ही थे, ना दृष्टा था ना दृश्य। सृष्टि काल में अनेक वृत्तियों के भेद से जो अनेकता दिखाई पड़ती है वह भी वही थे, क्योंकि उनकी इच्छा अकेले ही रहने की थी।
स वा एष तदा द्रष्टा नापश्यद् दृश्यम् एकराट् मेने असन्तमिवात्मानं सप्तशक्ति सुप्तदृक्। वे ही दृष्टा होकर देखने लगे, परंतु उन्हें दृश्य दिखाई नहीं पड़ा, क्योंकि उस समय वे ही अद्वितीय रूप से प्रकाशित हो रहे थे। ऐसी अवस्था में वे अपने को असत के समान समझने लगे। वस्तुतः वे असत नहीं थे, क्योंकि उनकी शक्तियाँ ही सोई थी। उनके ज्ञान का लोप नहीं हुआ था। सा वा एतस्य संदृष्टः शक्तिः सदसदात्मिका माया नाम महाभाग ययेदं निर्ममे विभुः। यह दृष्टा और दृश्य का अनुसंधान करने वाली शक्ति ही कार्य कारण रूप का कार्य कारण रूपा माया है। महाभाग विदुर जी, इस भावा भाव रूप अनिर्वचनीय माया के द्वारा ही भगवान ने इस विश्व का निर्माण किया है। कालवृत्त्या तु मायायां गुणमय्याम धोक्षजः पुरुषेणात्मभूतेन वीर्यमाधत्त वीर्यवान। काल शक्ति से जब यह त्रिगुणमयी माया क्षोभ को प्राप्त हुई, तब उन इंद्रियातीत चिन्मय परमात्मा ने अपने अंश पुरुष रूप से उसमें चिदाभास रूप बीज स्थापित किया। ततो अभवन् महतत्व महत्तत्व अव्यक्त ततो अभवन् महत्तत्वम् अव्य तत्कालचोदितात् विज्ञानात्म आत्मदेहस्थं विश्वं व्यंजस्तमोनुदः। तब काल की प्रेरणा से उस अव्यक्त माया से महत्तत्व प्रकट हुआ। वह मिथ्या अज्ञान का नाशक होने के कारण विज्ञान स्वरूप और अपने में सूक्ष्म रूप से स्थित प्रपंच की अभिव्यक्ति करने वाला था। सोऽप्यंश गुणकालात्मा भगवद्दृष्टिगोचरः आत्मानं व्यकरोदात्मा विश्वस्यास्य शेषेच्छया। फिर चिदाभास गुण और काल के अधीन उस महत्तत्व ने भगवान की दृष्टि पड़ने पर इस विश्व की रचना के लिए अपना रूपांतर किया। महत्तत्व के विकृत होने पर अहंकार की उत्पत्ति हुई, जो कार्य अधिभूत, कारण अध्यात्म और कर्ता अधिदैव रूप होने के कारण भूत, इंद्रिय और मन का कारण है।
महत्तत्वाद्विकुर्वाणादहन्तत्वं व्यजायत कार्यकारण कर्त्रात्मा भूतेन्द्रिय मनोमयः। वैकारिकस्तैज वैकारिक वैकारिकस्तैजसश्च तामसश्चेत्यहं त्रिधा अहन्तत्वाद्विकुर्वाणानां मनो वैकारिकादभूत् वैकारिकाश्च ये देवा अर्थादिभ्यञ्जनं यतः। वह अहंकार वैकारिक, सात्विक, तैजस, राजस और तामस भेद से तीन प्रकार का है। अतः अहम तत्व में विकार होने पर वैकारिक अहंकार से मन और जिनसे विषयों का ज्ञान होता है, वे इंद्रियों के अधिष्ठाता देवता हुए। तैजसानि इंद्रियाण्येव ज्ञानकर्म कर्मयानि च तामसो भूत सूक्ष्मादिर्यतः खं लिंगमात्मनः। तैजस अहंकार से ज्ञान इंद्रियाँ और कर्म इंद्रियाँ हुई तथा तामस अहंकार से सूक्ष्म भूतों का कारण शब्द तन्मात्र हुआ और उस, उससे दृष्टांत रूप से आत्मा का बोध कराने वाला आकाश उत्पन्न हुआ। कालमायांश्च योगेन भगवद्वीक्षितं नभः नभसो अनुसृतम् स्पर्शं विकुर्वन्निर्ममे अनिलम। भगवान की दृष्टि जब आकाश पर पड़ी, तब उससे फिर काल, माया, चिदाभास के योग से स्पर्श तन्मात्र हुआ और उसके विकृत होने पर उससे वायु की उत्पत्ति हुई। अनिलो अपि विकुर विकुर्वाणो नभसोरुबलान्वितः ससर्ज रूपतन्मात्रं ज्योतिर्लोकस्य लोचनम्। अत्यंत बलवान वायु ने आकाश के सहित विकृत होकर रूप तन्मात्रा की रचना की और उससे संसार का प्रकाश तक तेज उत्पन्न हुआ। अनिलेनान्वितं ज्योतिर्विकुर्वत्परवीक्षितम् आधत् आधत्ताम्भो रसमयं कालमायांश्च योगतः। फिर परमात्मा की दृष्टि पड़ने पर वायुयुक्त तेज ने काल, माया और चिदंश के योग से विकृत होकर रस तन्मात्र के कार्य जल को उत्पन्न किया।
ज्योतिषाम्भो अनुसंसृष्टं विकुर्वद् ब्रह्म वीक्षितं महीं गंध गुणामाधात्म कालमायांश योगतः। तदनंतर तेज से युक्त जल ने ब्रह्म का दृष्टिपात होने पर काल, माया और चिदंश के योग से गंध गुणमयी पृथ्वी को उत्पन्न किया। भूतानां नभ आदीनां यद्यभ्य यद्यभ्य यावरावरं तेषां परानुसंसर्गाद्यथासंख्यं गुणान् विदुः। विदुर जी, इस आकाश आदि भूतों में से जो जो भूत पीछे पीछे उत्पन्न हुए हैं, उनमें क्रमशः अपने पूर्व पूर्व भूतों के गुण भी अनुगत समझने चाहिए। एते देवाः कला विष्णोः कालमायांश लिंगिनः नानात्वा आत्मस्व क्रियानीशाः प्रोचुः प्रांजलो जलयो विभुम। ये महत्त्व आदि के अभिमानी विकार, विक्षेप और चेतनांश विशिष्ट देवगण श्री भगवान के ही अंश हैं, किंतु पृथक पृथक रहने के कारण जब वे विश्व रचना रूप अपने कार्य में सफल नहीं हुए, तब हाथ जोड़कर भगवान से कहने लगे। देवा ऊचुः नमाम ते देव पदारविन्दं प्रपन्न प्रपन्नतापोप समाप समात पत्रं यन्मूलकेता यतयो अंज सोरु संसार दुखम बहिरुच्छित बहिरुक्षिपन्ति। देवताओं ने कहा, देव, हम आपके चरण कमलों की वंदना करते हैं। ये अपनी शरण में आए हुए जीवों का ताप दूर करने के लिए छत्र के समान हैं तथा इनका आश्रय लेने से यतिजन अनंत संसार दुख को सुगमता से ही दूर फेंक देते हैं। धातरिदस्मिन् भव ईश जी जीवास्तापत्रयेणोपहता न शर्म आत्मन लभन्ते भगवंस्तवाङ्घ्रिच्छायां सविद्यामत आश्रमेय। जगत कर्ता जगदीश्वर, इस संसार में ताप त्रय से व्याकुल रहने के कारण जीवों को जरा जरा भी शांति नहीं मिलती। इसलिए भगवान, हम आपके चरणों की ज्ञानमयी छाया का आश्रय लेते हैं। मार्गन्ति यत्ते मुखपद्यनीडैश्छन्दः सुपर्णैः ऋषयो विविक्ते यस्याघमर्षो दस दशरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः। मुनिजन एकांत स्थान में रहकर आपके मुख कमल का आश्रय लेने वाले वेद मंत्र रूप पक्षियों के द्वारा जिनका अनुसंधान करते रहते हैं तथा जो संपूर्ण पाप नाशिनी नदियों नदियों में श्रेष्ठ श्री गंगा जी के उद्गम स्थान हैं, आपके उन परम पावन पाद पाद पद्मों का हम आश्रय लेते हैं। यच्छ्रद्धया श्रुतवत्या च भक्त्या समृज्यमाने हृदये अवधाय ज्ञानेन वैराग्यबलेन धीरा व्रजेम तत्ते अंघ्रिसरोजपीठम। हम आपके चरण कमलों की उस चौकी का आश्रय ग्रहण करते हैं, जिसे भक्तजन श्रद्धा और श्रवण कीर्तन आदि रूप भक्ति से परमार्जित अंतःकरण में धारण करके वैराग्य पुष्ट ज्ञान के द्वारा परम धीर हो जाते हैं। विश्वस्य जन्म स्थिति स्थिति संयमार्थे कृतावतारस्य पदाम्बुजं ते व्रजेम सर्वे शरणं यदीश स्मृतं प्रयच्छत्य प्रयच्छत्यभयं स्वपुंसाम। ईश, आप संसार की उत्पत्ति, स्थिति और संहार के लिए ही अवतार लेते हैं। अतः हम सब आपके उन चरण कमलों की शरण लेते हैं जो अपना स्मरण करने वाले भक्तजनों को अभय कर देते हैं। यत्सानुबंधे असति देहगेहे ममाहमित्य मित्यूढ दुराग्रहाणां पुंसां सुदूरं वसतो अपि पुर्यां भजेम तत्ते भगवन् पदाम्बज। जिन पुरुषों का देह गेह तथा उनसे संबंध रखने वाले अन्य तुच्छ पदार्थों में अहमता ममता का दृढ़ दुराग्रह है, उनके शरीर में आपके अंतर्यामी रूप से रहने पर भी जो अत्यंत दूर हैं, उन्हीं उन्हीं आपके चरणारविंदों को हम भजते हैं। तान् वै ह्यसद्वृत्तिभिर्क्षिभिर्ये पराहृ पराहृतान्त तान्तर्मनसः परेश। परम यशस्वी परमेश्वर इंद्रियों के विषयाभिमुख रहने के कारण जिनका मन सर्वदा बाहर ही भटकता रहता है।
भटकता करता है, वे पामर लोग आपके विलासपूर्ण पाद विन्यास की शोभा के विशेषज्ञ भक्तजनों का दर्शन नहीं कर पाते, इसी से वे आपके चरणों से दूर रहते हैं। अथो न पश्यन्तु पश्यन्त्युरुगाय नूनं ये ते पदन्यास विलासलक्ष्म्याः पानेन ते देव कथासुधायाः प्रवृद्धभक्त्या विशदाशया ये वैराग्यसारं प्रतिलभ्य बोधम्। यथा अंजसान्वीयुरुकुण्ठ धिष्ण्यम। देव, आपके कथा अमृत का पान करने से उमड़ी हुई भक्ति के कारण जिनका अंतःकरण निर्मल हो गया है, वे लोग वैराग्य ही जिसका सार है, ऐसा आत्मज्ञान प्राप्त करके अनायास ही आपके वैकुंठ धाम को चले जाते हैं। तथा परे चात्म समाधि योग बलेन जित्वा प्रकृतिं बलिष्ठां त्वामेव धीरा पुरुषं विशन्ति तेषां श्रमः स्यान्न तु सेवया ते। दूसरे धीर पुरुष चित्त निरोध रूप समाधि के बल से आपकी बलवती माया को जीतकर आप में ही लीन तो हो जाते हैं, पर उन्हें श्रम बहुत होता है, किंतु आपकी सेवा के मार्ग में कुछ भी कष्ट नहीं है। तत्ते वयं लोक सिसृक्षया अद्य त्वयानुसृष्टा अस्त्रिभिरात्मभिः अस्म सर्वे वियुक्ताः स्वविहारतन्त्रं न शक्नुमस्तत् प्रतिहर्तवे ते। आदिदेव, आपने सृष्टि रचना की इच्छा से हमें त्रिगुण में रचा है, इसलिए विभिन्न स्वभाव वाले होने के कारण हम आपस में मिल नहीं पाते और इसी से आपकी क्रीड़ा के साधन रूप ब्रह्मांड की रचना करके उसे आपको समर्पण करने में असमर्थ हो रहे हैं। यावद्वन यावद्बलिं ते अजहराम काले यथा वयं चान्नं दाम यत्र यथोभये साम त इमे हि लोका बलिं हरन्तो अन्नमदन्त्य नूहाः। अतः जन्म रहित भगवान, जिससे हम ब्रह्मांड रचकर आपको सब प्रकार के भोग समय पर समर्पण कर सके और जहाँ स्थित होकर हम भी अपनी योग्यता के अनुसार अन्न ग्रहण कर सकें तथा ये सब जीव भी सब प्रकार की विघ्न बाधाओं से दूर रहकर हम और आप दोनों को भोग समर्पण करते हुए अपना अपना अन्न भक्षण कर सकें, ऐसा कोई उपाय कीजिए।
त्वं नः सुराणामसि सान्वयानां कूटस्थ आद्यः पुरुषः पुराणः। त्वं देव शक्त्यां गुणकर्मयोनौ रेतस्त्वजायां कविमादधे अजः। आप निर्विकार पुराण पुरुष ही अन्य कार्य वर्ग के सहित हम देवताओं के आदि कारण हैं। देव, पहले आप अजन्मा ही ने सत्वादि गुण और जन्मादि कर्मों की कारण रूपा माया शक्ति में चिदाभास रूप वीर्य स्थापित किया था। ततो वयं सत्प्रमुखा यदर्थे बभूविवा बभू बभूविमात्मन् करवाम किं ते त्वं नः स्वचक्षुः परिदेहि शक्त्या देव क्रियार्थे यदनुग्रहाणाम्। परमात्मदेव, महत्तत्व आदि रूप हम देवगण जिस कार्य के लिए उत्पन्न हुए हैं उसके संबंध में हम क्या करें? देव, हम पर आप ही अनुग्रह करने वाले हैं, इसलिए ब्रह्मांड रचना के लिए आप हमें क्रिया शक्ति के सहित अपनी ज्ञान शक्ति भी प्रदान कीजिए। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां तृतीय स्कंधे पंचमो अध्यायः। श्री राधा वल्लभ।